हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे हैं कि आपका फोटो स्टूडियो है, फोटो स्टूडियो के लिए कौन सा बेस्ट प्रिंटर हो सकता है, या फिर किसी और चीज का शॉप है, आप चाहते हैं कि फोटो भी निकालने का काम हम उसके अंदर ऐड कर सकें, उसके लिए कोई बेस्ट प्रिंटर बताइए। सो उसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही आपके काम की होने वाली है। तो आइए हम समझते हैं। तो फोटो प्रिंटर की जहां तक अगर हम बात करें तो अभी तक अगर हम क्वालिटी की बात करें तो फोटो की जो एक्चुअल क्वालिटी होनी चाहिए उसकी अगर हम बात करें तो एप्सन को अभी तक जो है कोई कंपनी टक्कर नहीं दे पा रही है, क्योंकि एप्सन फोटो प्रिंट के अंदर बहुत ही जबरदस्त प्रिंटर लेकर के आया हुआ है, जो कि अभी तक जो है वो अपना नंबर वन का जगह बनाया हुआ है। थोड़े से महंगे प्रिंटर जरूर आते हैं, लेकिन क्वालिटी अगर आपको चाहिए तो आपको एप्सन के साथ जाना चाहिए। कैनन के भी फोटो प्रिंटर बहुत ही काम के होते हैं, लेकिन एप्सन जो है चूंकि फास्ट भी है और क्वालिटी के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं है, जबरदस्त क्वालिटी के साथ फोटो प्रिंटिंग देता है। इसलिए इस वीडियो के अंदर हम लोग एप्सन के ही बारे में बात करने वाले हैं। कई सारे प्रिंटर जो आपके बजट में हो वो आप बाय कर सकते हैं। सबसे पहले प्रिंटर की अगर हम बात करें, अगर आपको चाहिए छोटा प्रिंटर, लाइट वेट चाहिए और आप इधर उधर जाकर के फोटो वगैरह निकालना चाहते हैं, या फिर ज्यादा से ज्यादा आपका काम जो है पासपोर्ट साइज फोटो का है या फिर फोर बाई सिक्स वगैरह का काम है आपका ज्यादा से ज्यादा, तो ये प्रिंटर बिल्कुल आपके काम का है। बहुत ही अच्छा प्रिंटर है, मार्केट में बहुत ही ज्यादा चल रहा है। और ये जो प्रिंटर है ये है Epson picture mat P M पाँच सौ बीस photo printer है। स्पेशली ये मार्केट में बहुत ही ज्यादा अवेलेबल है और बहुत ही ज्यादा चल रहा है, लोग बहुत ही ज्यादा इससे सेटिस्फाइड हैं, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है, जो रेजुलेशन है इसका, वो सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई का है, यानी कि जबरदस्त क्वालिटी इसके साथ में आपको मिल जाती है इतने छोटे से प्रिंटर के अंदर। स्पीड की बात करें तो अप्रोक्सीमेटली जो है बारह सेकेंड के अंदर जो है एक फोटो ये निकाल देता है। और आउटपुट ट्रे कैपेसिटी की बात करें तो बीस सीट जो है इसके अंदर आउटपुट में आती है और इनपुट में पचास सीट इसके अंदर आ जाती है। इस तरीके से इसका जो कैपेसिटी है। और पेपर साइजेस की बात करें तो बहुत सारे मल्टीपल साइजेस आ जाते हैं, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, आप वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सा साइज जो है आप इसके अंदर लगा पाएंगे पेपर का। और इसके वेट की अगर हम बात करें तो मात्र 2.3 केजी इसका वेट है। कनेक्टिविटी के अंदर जो है यूएसबी 2.0 हाई स्पीड इसके साथ मिल जाएगा, वाईफाई डायरेक्ट कनेक्टिविटी के साथ में ये आ रहा है। तो अगर एक बहुत ही स्मॉल लाइट वेट चाहिए तो ज्यादा हम डीप में नहीं जा रहे हैं, क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो जाएगी। चार प्रिंटर्स के बारे में हमें बात करना है, तो ज्यादा डीपली अगर आपको नॉलेज लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं दे रहा हूं, ज्यादा डीपली नॉलेज आप वहां से पा सकते हैं। आप इसका पूरा का पूरा स्पेसिफिकेशंस देख सकते हैं, उसके बाद आप इसको बाय करें। तो अगर आपका ज्यादा से ज्यादा काम पासपोर्ट साइज का ही है तो आपके लिए प्रिंटर बहुत ही अच्छा हो सकता है। अगर हम इसके प्राइसेस की बात करें तो अभी फिलहाल ये चौदह हजार दो सौ निन्यानवे यानी कि चौदह हजार तीन सौ रुपए में अवेलेबल हो रहा है। ऑफलाइन भी एक बार ट्राई करें, कई बार ये ऑफलाइन बड़े ही सस्ते मिल जाते हैं। अगर ऑफलाइन सस्ता नहीं है तो आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं। उसके बाद अगर आपको ए फोर साइज पर प्रिंट चाहिए तो काफी दिनों से एक बहुत ही अच्छा प्रिंटर जो है इनका चल रहा है, एप्सन इको टैंक एल आठ सौ पांच। इसका रिव्यू जो है मार्केट में मिला जुला रह रहा है। जो लोग इसको अच्छे से यूज कर पा रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा प्रिंटर है, जो लोग अच्छे से यूज नहीं कर पा रहे हैं उनका कहना है कि प्रिंटर बहुत ही बेकार है। लेकिन इस प्रिंटर को मैंने भी काफी दिनों तक यूज किया हुआ है, बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है, बहुत ही स्मूथ प्रिंटिंग, बहुत ही अच्छा प्रिंटिंग, सबसे बड़ी बात बहुत ही अच्छी इसकी स्पीड होती है। काफी लोग ऐसा भी कमेंट करेंगे कि ये प्रिंटर अच्छा नहीं है, काफी लोग इस प्रिंटर को अच्छे से यूज भी नहीं कर पाते हैं। तो थोड़ा सा इसके साथ में आपको टेक्निकल भी होना पड़ेगा, ये आपको ध्यान रखने वाली बात है, क्योंकि ये प्रिंटर खराब नहीं है, ये प्रिंटर बहुत ही अच्छा प्रिंटर है। अगर आपको क्वालिटी चाहिए तो इस प्रिंटर के साथ जा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर सिक्स कलर डलते हैं जिसके वजह से क्वालिटी बहुत ही फाइन आती है। बाकी के स्पेक्स की बात करें तो प्रिंट रेजुलेशन इसके अंदर वही है, सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई, यानी कि बहुत ही फाइन क्वालिटी आनी है। प्रिंट स्पीड की बात करें तो एक ए फोर साइज पेज निकालने में ये करीब करीब सत्ताईस सेकेंड लेता है, यानी कि बहुत ही फास्ट photo printer है ये। और उसके बाद पेज यील्ड की अगर हम बात करते हैं तो अट्ठारह सौ ए फोर साइज फोटो ये निकाल देगा और मैक्सिमम जो पेज की जो विड्थ, जो मैक्सिमम बड़ा से बड़ा जो पेज लेगा वो ए फोर साइज ये पेज लेगा। और आउटपुट ट्रे कैपेसिटी की बात करें तो 50 सीट की कैपेसिटी है। इनपुट ट्रे की अगर हम बात करें कैपेसिटी की तो 120 सीट इसके अंदर आएगा। पेपर साइज की बात करें तो आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, बहुत सारे साइजेस जो है आप इसके अंदर लगा सकते हैं। ए फोर साइज और उसके नीचे बहुत सारे साइजेस जो है आप इसके अंदर लगा सकते हैं, यानी कि बहुत सारे पेपर का साइजेस ये ले लेगा इस तरीके से। और वारंटी की अगर हम बात करें तो वन ईयर या फिर तीस हजार पेज जो है प्रिंटिंग का इसके साथ में जो है वारंटी आ रही है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो अगर बहुत ही अच्छी क्वालिटी चाहिए तो आप आज भी एल आठ सौ पांच के साथ आप जा सकते हैं, बहुत ही अच्छा प्रिंटर ये आज भी है। उसके बाद की अगर हम बात करें तो Epson eco tank L आठ सौ पचास प्रिंटर है।
ये एक्चुअली मल्टी फंक्शन प्रिंटर है। जो पिछला है वो सिंगल फंक्शन प्रिंटर है, सिर्फ आप प्रिंटिंग कर सकते हैं, लेकिन ये मल्टी फंक्शन प्रिंटर है, यानी कि फोटो से फोटो अगर बनाने का काम आपके पास बहुत ज्यादा आ रहा है तो आप इस प्रिंटर को ले सकते हैं। इसके साथ में एक डिस्प्ले भी आपको मिलता है, पैनल पर एक डिस्प्ले होता है जिसके अंदर आप इमेज को देख करके आप उसका ब्राइटनेस, कंट्रास्ट, सेटिंग्स वगैरह, क्वांटिटीज वगैरह सब कुछ सेट करके जो है आप इससे प्रिंट आउट ले सकते हैं। यानी कि किसी कंप्यूटर की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इस प्रिंटर से ही आप फोटो से फोटो निकाल सकते हैं। ये इस प्रिंटर की बहुत ही खास बात है। और बाकी के स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें तो इसके अंदर भी सिक्स कलर ही डलेगा, बिल्कुल टैंक प्रिंटर है और इसका रेजुलेशन भी वही है, सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई का है और इसका स्पीड भी वही है, सत्ताईस सेकेंड में एक पेज निकाल करके देगा। पेज यील्ड भी इसका वही है, अठारह सौ फोटोज आप निकाल सकते हैं और मैक्सिमम पेज विड्थ इसका भी ए फोर साइज ही है। और आउटपुट ट्रे के कैपेसिटी जो है पचास सीट की है, इनपुट ट्रे की कैपेसिटी हंड्रेड सीट की है। और पेज साइज की बात करें तो आप देख सकते हैं इतने सारे के सारे पेजेस जो है आप इसके अंदर लगा सकते हैं, इतने सारे के सारे साइजेस जो है ये सपोर्ट करेगा। और प्रिंटर की वेट की अगर हम बात करें तो 9.1 केजी इसका वेट है, यानी कि थोड़ा भारी जरूर है। कनेक्टिविटी की बात करें तो इसे जो है आप यूएसबी 2.0 हाई स्पीड के साथ कनेक्ट करा सकते हैं। वारंटी की बात करें तो वन ईयर और 3000 पेज प्रिंटिंग के लिए जो है ये वारंटी आपको मिल रही है, जो कि एक बहुत ही अच्छी है। तो यानी फोटो से फोटो भी अगर आपका काम ज्यादा आ रहा है तो आप उसको बाय कर सकते हैं, अन्यथा अगर सिर्फ प्रिंटिंग से रिलेटेड है तो आप एल आठ सौ पांच ले सकते हैं। इसकी प्राइस की बात करें तो ये उनतीस हजार निन्यानवे रुपए यानी कि उनतीस हजार के आसपास में इसका प्राइस है। और एल आठ सौ पांच की अगर हम बात करें तो उसका प्राइस जो है अट्ठारह हजार दो सौ निन्यानवे रुपए है, यानी कि अट्ठारह हजार तीन सौ रुपए के आसपास एल आठ सौ है। तो सिर्फ कंप्यूटर से अगर आपको प्रिंट करना है तो एल आठ सौ पांच लीजिए, अन्यथा फोटो से फोटो प्रिंट भी अगर आपको ज्यादा से ज्यादा करना है तो आप एल आठ सौ पचास के साथ जा सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं जिनको ए थ्री साइज पेपर निकालना है, यानी कि photo printer चाहिए ए साइज यानी बेस्ट क्वालिटी के साथ में बड़ा पेज निकालना है ए थ्री के लिए अगर आपको चाहिए प्रिंटर तो आप ये वाला मॉडल बाय कर सकते हैं, एप्सन इको टैंक एल अठारह सौ। ये भी सिक्स कलर वाला प्रिंटर है, आपको जबरदस्त क्वालिटी मिलेगी, बहुत सारे पेज, एक बड़ा प्रिंटर है, यानी कि ए थ्री अगर इसके साथ लग रहा है यानी कि ये बड़ा प्रिंटर होगा ही होगा। और सिक्स कलर इसके अंदर भी डल रहा है। रेजुलेशन की अगर हम बात करें तो इसका भी रेजुलेशन वही है, यानी कि सत्तावन सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस डीपीआई में प्रिंट आउट करके देगा। और अगर स्पीड की अगर हम बात करें तो 45 सेकंड में जो है एक फोटो निकाल करके देगा। और पेज यील्ड की बात करें तो 1500 borderless A four size photos ये निकालेगा। और इसके अंदर जितने भी हमने प्रिंटर की बात करी है वो सारे के सारे बॉर्डरलेस ही हैं। और मैक्सिमम साइज की बात करें तो ए थ्री प्लस, ए थ्री से भी ऊपर ए थ्री प्लस साइज होता है, ए थ्री प्लस साइज के पेपर को ये जो है सपोर्ट करेगा। और आउटपुट ट्रे कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो 50 सीट जो है आउटपुट में ये जो है कैपेसिटी है। इनपुट ट्रे कैपेसिटी की बात करें तो 100 सीट की जो है कैपेसिटी इनपुट में मिल जा रही है। पेपर साइजेस की बात करें तो क्या कहने हैं इसके, बहुत सारे paper sizes A three plus, A four, इस तरीके से बहुत सारे पेजेस मिल रहे हैं। और वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर आ रहा होगा जो बहुत सारे इसके साइजेस आपको मिल रहा है। इस प्रिंटर के वेट की अगर हम बात करें तो 12.5 केजी यानी कि 12.5 किलो का ये प्रिंटर है। और कनेक्टिविटी की बात करें तो यूएसबी 2.0 हाई स्पीड की कनेक्टिविटी इसके साथ में मिल रही है। और वारंटी की अगर हम बात करें तो 1 ईयर या फिर 30,000 प्रिंट की जो है इसके साथ में वारंटी मिल रही है, जो एक बहुत अच्छी बात है। यानी कि अगर बहुत बड़ा काम है, बिजनेस लेवल का आपका काम है, ए थ्री पर अगर आप प्रिंट करना चाहते हैं तो आप इस प्रिंटर के साथ जा सकते हैं। अगर इस प्रिंटर की कॉस्ट की बात करें तो 32,899 यानी कि 32,900 रुपए इसका प्राइस है, आप इसको बाय कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों एप्सन के अलग-अलग फोटो प्रिंटर्स थे, वो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपकी जरूरत क्या है, कितना आपके पास काम आता है, उसके हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। एप्सन के प्रिंटर बहुत ही माने जाने हैं सारे के सारे, एक शॉप से लेकर के और इंडस्ट्री तक, यानी कि एक बहुत अच्छे बिजनेस लेवल तक ये प्रिंटर्स यूज हो रहे हैं अपनी आवश्यकता के हिसाब से, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो आप भी अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा प्रिंटर बेस्ट हो सकता है। मैं उम्मीद करता हूं कि इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। आपका दिन शुभ हो।